दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे पीछे की पाॅकेट में पर्स रखने से कौन सी बीमारी हो सकती है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। पाॅकेट पर्स को लोग अक्सर अपने पीछे वाले पाॅकेट में ही रखते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आपको अपनी ये आदत अभी से बदल देनी चाहिए। दरअसल पर्स में लोग नोट के अलावा ढेर सारे कार्ड्स, सिक्के और कई बार पहचान पत्र आदि रखते हैं, जिनके कारण पर्स काफी मोटा हो जाता है। ऐसे में जब आप बैक पाॅकेट में पर्स रखे हुए कहीं बैठते हैं तो इससे आपके लोअर बॉडी का बैलेंस बिगड़ जाता है। इसलिए पीछे की पाॅकेट में पर्स रखने से आपको कई तरह की शारीरिक परेशानियां हो सकती हैं। इसके अलावा इस तरह बैठने से कुछ विशेष नसें दब जाती हैं, जो आपके लिए कई तरह की शारीरिक समस्याएं पैदा कर सकती हैं। पीछे की बजाय पर्स आपको हमेशा आगे की जेब में रखना चाहिए। आइए आपको बताते हैं कि पीछे की पाॅकेट में पर्स रखने से क्या-क्या परेशानियां हो सकती हैं। जब आप पर्स को पिछली जेब में रखकर बैठते हैं तो इससे कमर पर दबाव पड़ता है। क्योंकि कमर से ही कूल्हे की साइटिका नस गुजरती है, इसलिए इस दबाव के कारण आपके कूल्हे और कमर में दर्द हो सकता है। इससे आपके हिप ज्वाइंट्स में मौजूद पिरिफॉर्म मसल्स पर भी दबाव पड़ता है। जब आप लगातार कई घंटे पीछे की पाॅकेट में मोटा पर्स रखकर बैठते हैं तो मोटा ये नसें पर्स और हिप के बीच में दब जाती है और फिर दर्द का कारण बनती हैं। हमारे शरीर में नसों का जाल है जो एक अंग से दूसरे अंग को जोड़ती हैं। कई नसें ऐसी भी होती हैं जो दिल की धमनियों से होते हुए कमर और फिर कूल्हे के रास्ते से पैरों तक पहुंचती हैं। पीछे की पाॅकेट में पर्स रखकर लगातार बैठने से इन नसों पर दबाव पड़ता है, जिससे कई बार खून का प्रवाह रुक जाता है। ऐसी स्थिति लंबे समय तक बने रहने से नसों में सूजन भी बढ़ सकती है, खराब हो सकती है रीढ़ की हड्डी। बैक पाॅकेट में वॉलेट होने की वजह से शरीर का बैलेंस ठीक नहीं बनता है और व्यक्ति सीधा नहीं बैठ पाता है। इस कारण ऐसे बैठने से रीढ़ की हड्डी भी झुकती है। इस वजह से स्पाइनल जॉइंट्स, मसल्स और डिस्क आदि में दर्द होता है। ये ठीक से काम नहीं करते हैं। इतना ही नहीं, ये धीरे धीरे इन्हें डैमेज भी करने लगते हैं। पैंट की पिछले पाॅकेट में पर्स रखने से पायरिफॉर्मिस सिंड्रोम नाम की बीमारी हो सकती है। इस बीमारी में मरीज को असहनीय दर्द होता है। पर्स के साथ घंटों बैठे रहने से पायरिफॉर्मिस मसल्स दब जाती और पैरों में तेज दर्द होने लगता है। युवा इस बीमारी का अधिक शिकार हो रहे हैं। यदि आप भी ऐसी गलती कर रहे हैं तो समय रहते अपनी आदत बदल लें। पायरिफॉर्मिस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए सर्जरी करवानी पड़ती है। इस बीमारी के सबसे अधिक मरीजों की संख्या उन लोगों की है जो घंटों तक बैठने का काम करते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।